हेलो दोस्तों वेलकम टू मैं नियो वीडियो मैं हुद दक्ष और आपका स्वागत करता हूं सीडी एडवेंचर आज के इस वीडियो में हम जानेंगे हिस्ट्री आफ ट्रेक्टर के बारे में वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट अगर वीडियो अच्छी लगे सबसे पहला ट्रेक्टर रिचार्ड ट्रेविट थिक ने 1812 में बनाया था इसे बार इंजन के नाम से भी जाना जाता था बार इंजन में एक स्टीम इंजन लगा हुआ था इसके बाद बेंजामिन हॉल्ट ने 1890 में ओल्ड ब्रेट्शी नामक ट्रेक्टर निकाला इसके बाद 1892 में जोन फ्रोलिच नामक अमेरिकन इंजिनर ने ट्रेक्टर में स्टीम इंजन के रनिंग गेर में गैसोलिन सिलेंडर लगा कर एक ट्रेक्टर बनाया इसके बाद 1903 में दो अमेरिकन बिजनिसमेंट चारलेस वी हट और चारलेस पार ने दो सिलेंडर वाले ट्रेक्टर का विश्कार किया 1930 तक ट्रेक्टर के पईये श्टील के होते थे पर 1930 के बाद इसमें रवड का इस्तिमाल किया जाने लगा उसके बाद जोन डियर कंपणी ने ट्रेक्टर का नया मोडल आर को पेश किया ये पहला डीजल ट्रेक्टर था बारत में हरित करांती के साथ कई ट्रेक्टर कंपणी है बारत आई और भारत में ट्रेक्टर बनाने लगी और आज पूरी दुनिया में बारा सबसे ज़्यादा ट्रेक्टर बनाता है और बेचता है आपको हमारी वीडियो के अच्छी लगे कमेंट भी लगके बता है चैनल लोग लाइक करें सिस्क्राइब करें थैंक यू